गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज हम हिंदी की कक्षा में गिनती और दिनों के नाम लिखना सीखते हैं। तो बच्चों, जो गिनती है, वह एक से लेके पंद्रह तक आप पीटी टू के सिलेबस में भी कर चुके हो। जैसे कि गिनती को हम अंकों और फिर शब्दों में भी लिखना सीखते हैं। तो यहाँ पर भी पहले हम सोलह से लेकर तीस तक गिनती पढ़ेंगे। आपने ध्यान से सुनना है कि शब्दों में गिनती कैसे बोलते हैं और अंकों को कैसे लिखा जाता है। सबसे पहले अनुक्रमांक है, फिर शब्दों सॉरी अंकों में है और फिर शब्दों में हम गिनती लिखेंगे। अब हम शुरू करते हैं। सोलह, सत्रह, अठारह, उन्नीस, बीस, इक्कीस, बाईस, तेईस, चौबीस, पच्चीस, छब्बीस, सताईस, अट्ठाईस, उनतीस, तीस। बच्चों, अब हम दिनों के नाम लिखना सीखेंगे। इन्हें सप्ताह के दिन भी कहा जाता है। अब हम दिनों के नाम पढ़ते हैं। ये सोमवार से शुरू होंगे, ठीक है? नंबर वन पे है सोमवार, मंगलवार, बुधवार, गुरुवार, शुक्रवार, शनिवार और अब है रविवार, जिस दिन हम सबको छुट्टी होती है। सप्ताह का आखिरी दिन क्या होता है? रविवार। डियर स्टूडेंट्स, अब मैं आपको पीडीएफ सेंड करूंगी जिसमें 16 से लेकर 30 तक गिनती और दिनों के नाम हैं। आप इस वर्क को अपनी नोटबुक में लिखोगे, ठीक है बच्चों? थैंक्स.